एक अच्छा खिलाडी बनने के लिए आपको प्रतिभा की जरूरत होती है एक महान खिलाडी बनने के लिए आपको कुहली जैसे रविये की जरूरत है एक ऐसा खिलाडी जो टीम की शान है जो सामने वाली टीम अपना अहसास दिलाता है और रणों का अमबार लगा देता है विराट सर के बारे में कुछ बाते विराट कोहली का जन्म पांच नवंबर 1988 को दिल्ली में हुआ था जब विराट नौ साल के थे तब उन्होंने वेस्ट दिल्ली क्रिकेट अकादमी में अपना नाम दाखिल करवाया था यहां इनको राजकुमार शर्मा से ट्रेनिंग मिली थी 2022 में उन्होंने दिल्ली अंडर 15 टीम के लिए खेला और 2002 और तिन विजय मर्चंट ट्रॉफी हुआ सबसे ज्यादा रन स्कोर किये थे विराट कोहली को लोग चीकू भी बुलाते हैं उनका यह नाम उनके कोचने रखा था कोहली की पढ़ाई विशाल भारती स्कूल में हुई थी कोहली के पिता प्रेम जी एक पेशेवर वकील थे कोहली की माता का नाम सरोज कोहली था उनका निधन दिसंबर 2006 में हुआ था कोहली बचपन से ही गलियों में क्रिकेट खेला करते थे उनकी इस खूबी को लोगों ने देखा और उनके पिता को कोहली को कोचिन दिलाने को कहा कोहली चर्चा तब आये जब उनके पिता की मृत्यू के दिन ही वह करनाटक के खिलाफ रंजी ट्रोफी मैच को दिल्ली में खेलने गए थे कोहली ने इस मैच में 90 रन बनाए थे पिता की मृत्यू के बाद कोहली के परिवार को किराय के घर में भी रहना पड़ा था क्योंकि आर्थिक स्थिती बहुत खराब हो गई थी कोहली को टैटू का बड़ा शौक है इसलिए उन्होंने अपने हाथ पर गोल्डन ड्रैगन टैटू बनवा रखा है और इस टैटू को वो लखी भी मानते है कोहली का फेवरिट टैटू स्पोर्टिंग अ सैमुराइ वोरियर है कोहली के बहतरीन प्रदर्शन को देखते हुए उनको 2013 में अरजुन अवाड से भी नवाजा जा चुका है क्रिकेट के साथ साथ कोहली को फुटबॉल भी बहुत पसंद है